नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चौदह, पंद्रह और 16 दिसंबर मकर राशि के महाराशि फल के बारे में।
दोस्तों, भगवान महाकाल कहते हैं कि मेरा कहा पत्थर की लकीर है, कोई भी इसे बदल नहीं सकता। सभी देवी देवताओं में भगवान महाकाल न्याय के देवता कहलाते हैं। जब भी ये किसी जातक को जीवन में या कोई परिणाम देते हैं तो बहुत ही सोच समझ कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, और आने वाले तीन दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में आपके पांच बड़े सपने सच होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और इन्हें कोई बदल भी नहीं सकता। परंतु दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि इन्हें प्राप्त करने के लिए इस समय आपको चार विशेष बातों को ध्यान रखना होगा, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बहुत ही विस्तार से समझाने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। यह बातों को अगर आप समझ जाएंगे तो दोस्तों यकीन मानिए कि भगवान महाकाल का आशीर्वाद तो आपके जीवन काल पर रहेगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको अपने जीवन काल में ऐसे खुशखबरियां मिलेंगे कि सब लोग देखते रह जाएंगे और सब लोग कहेंगे कि वाह क्या किस्मत भगवान ने दिया है तुम्हें। जी हाँ दोस्तों, और आपको बता दें कि दोस्तों आपके अच्छे कर्मों का फल यह समय भगवान देवों के देव महादेव देने वाले हैं, जो आने वाले तीन दिनों का समय होगा। दोस्तों यकीन मानिए आपकी जीवन काल के सभी महत्वपूर्ण समयों में से एक साबित होने वाले हैं। यह समय आपका भाग्योदय का समय साबित होगा, क्योंकि दोस्तों भगवान के आशीर्वाद से आपके कुंडली के बहुत सी ऐसे दरवाजे खुल चुके हैं जो ग्रहों की शुभ योग का निर्माण है। उनसे दोस्तों सारे ऐसे दरवाजे खुल चुके हैं जिनमें दोस्तों आपको लाभ भी मिलेंगे, मान सम्मान भी मिलेंगे, बहुत सारे क्षेत्रों में आपको प्रगति भी मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों कौन कौन से बड़ी खुशखबरियां आप सभी को मिलने वाली है, कौन कौन से बातों को आप ध्यान रखना होगा और कौन से बातों में आपको लाभ मिलेंगे, सभी जानकारी बहुत ही गहरी तरीके से वो भी ग्रह गोचर पर निर्मित है। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि यह समय किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी और भगवान महाकाल के आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय महाकाल लिखेंगे दोस्तों महाकाल का आशीर्वाद पाएंगे। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर दें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से, एक अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी।
कि दोस्तों भगवान श्री कृष्ण जी कहते हैं कि कौवा एकमात्र ऐसे पक्षी हैं जो बाज पर भी चोंच मारने की हिम्मत करता है। वह बाज की पीठ पर बैठता है और उसकी गर्दन पर काटता है, पर बाज कुछ नहीं जवाब देता और न ही कौवे से लड़ता है और न ही कौवे पर समय बर्बाद करता है। बस अपने पंख खोलता है और आसमान में ऊंचा उड़ान शुरू कर देता है। उड़ान जितनी ऊंची होती है उतना ही मुश्किल होता है सांस लेना और ऑक्सीजन की कमी के कारण कौवा गिर जाता है। कौवे के साथ अपना समय बर्बाद करना बंद करो, बस खुद ऊंचाइयों पर चले जाओ, अपने काम में लगे रहो, वे ऐसे ही खत्म हो जाएंगे। यानी कि दोस्तों जो भी आपके जीवन काल में ऐसे दुश्मन हैं जो कि आपको नीचे खींचने का प्रयास करते हैं, दोस्तों उन सभी से इग्नोर करके अपने जीवन काल में अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहिए। दोस्तों एक ना एक दिन जो आपको खींचा तानी करते हैं आपके लिए तालियां भी बजाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण जी का यह ज्ञान अच्छा लगा हो, यह बात आपको समझ में आई है तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो दोस्तों भगवान श्री कृष्ण का यह ज्ञान अगर आपके दिल को छू गया है, सच्चा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आपकी कुंडली में जो ग्रहों की शुभ स्थिति बनेंगे, जो भगवान महाकाल ने नए नए दरवाजे खोल दिए हैं, तो दोस्तों इनमें आपको कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है, साथ ही कौन सी चार विशेष सावधानियां या समय रखने होंगे, सभी बातें बहुत ही गहरी तरीके से बात करेंगे। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों वीडियो के मध्य मध्य में कुछ ऐसे बातें बताएंगे जिन्हें दोस्तों सुन लेंगे तो दोस्तों भगवान महाकाल आपसे प्रसन्न हो जाएंगे और जीवन काल में खुशियां लगातार मिलती रहेगी। तो आइए दोस्तों बात करते हैं। दोस्तों आप सभी को बता दें कि भगवान महाकाल सभी देवी देवताओं में से एक ऐसे देवता हैं जो भक्तों के ऊपर जल्द ही कृपा बरसाते हैं। हिंदू धर्म में भगवान महाकाल को सबसे सर्वश्रेष्ठ देवता मानते हैं। अगर वह अच्छे कर्म करते हैं तो उन्हें अच्छे फल जरूर देते हैं। और दोस्तों अब आपका भी समय आ चुका है जब भगवान महाकाल आपके अच्छे कर्मों का फल देने वाले हैं और आपके भाग्य में आपके कुंडली में ऐसे लाभ के दरवाजे खोलने वाले हैं जिन्हें दोस्तों आप यकीन मानिए इससे आपको अच्छे कर्मों के सारे फल आपको मिलने वाले हैं। जिन्हें दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आने वाले तीन दिनों के अंदर आपके कुंडली में बहुत ही अच्छे अच्छे धन योग बनने वाले हैं, जिनसे दोस्तों आपको बहुत सारे चमत्कारी बदलाव होंगे। दोस्तों यह समय बहुत ही लाभदायक ग्रह स्थिति बनी हुई है। अपने संपर्क सूत्रों तथा मित्रों से मेल मुलाकात लाभदायक रहेगी। सामाजिक और पारिवारिक गतिविधियों में भी ध्यान रहेगा। कोई विशेष प्लानिंग कर रहे हैं तो उसे क्रियान्वित करने का अनुकूल समय है। आपको अवश्य सफलता मिलेगी। कोई भी कार्य करने से पहले उसकी पूरी योजना और प्रारूप बनाना आपको सफलता देगा।
आप अपने प्रभावशाली तथा मीठी वाणी द्वारा दूसरों पर अपना प्रभाव बना लेंगे। किसी नए काम की पहली इनकम आने से मन में प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा। पारिवारिक माहौल व्यवस्थित बनाए रखने में आपका विशेष योगदान रहेगा। अपनी आर्थिक व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए कुछ प्लानिंग करेंगे और उसमें आप सफल भी होंगे। दोस्तों, साथ ही साथ किसी खास व्यक्ति से मुलाकात के लिए वरदान साबित होगा और किसी समस्या का भी समाधान मिलेगा। आपका योजनाबद्ध तरीके से अपने कार्यों को व्यवस्थित करना लक्ष्य हासिल करने में सहायता रहेगा। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। इन चार विशेष बातों को भी ध्यान रखना होगा। दोस्तों, ध्यान रखें कि जल्दबाजी में कोई भी निर्णय ना लें, वरना मुसीबत में पड़ जाएंगे। इसलिए किसी अनजान व्यक्ति से कोई महत्वपूर्ण बातचीत या काम करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह विचार विमर्श तथा जांच पड़ताल अवश्य कर लें। बिजनेस में सुधार होगा। दूर दराज के क्षेत्रों में महत्वपूर्ण संपन्न स्थापित होंगे। व्यवसायिक गतिविधियों के प्रति आपका पूरा ध्यान केंद्रित रहेगा। अच्छे ऑर्डर मिलने की संभावना है। दोस्तों, ध्यान रखें कि आपकी कोई सीक्रेट योजनाएं जाहिर न करें। दोस्तों, इस समय की गई मेहनत के निकट भविष्य में उचित परिणाम हासिल होंगे, इसलिए अपने कार्यों के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित रहें। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी कुछ शुभ परिस्थितियां बन रही है। साथ ही साथ बिजनेस के नजरिए से गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल है। अपने कार्यों को योजनाबद्ध तरीके से करते रहें, अवश्य सफलता प्राप्त होगी। नौकरी पेशा व्यक्तियों को अपने कार्यस्थल पर कोई महत्वपूर्ण अथॉरिटी मिलने की उचित संभावना है। दोस्तों, ध्यान रहे कि आलस को अपने ऊपर हावी ना होने दें। इस समय मानसिक स्थिति कुछ विचलित रह सकती है, इसलिए किसी भी प्रकार की पेपर वर्क को करते समय बहुत ही सावधानी बरतें। वहीं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपके लव लाइफ के बारे में। दोस्तों, पति पत्नी का आपसी सहयोग घर परिवार की व्यवस्था को उचित तथा सुखनामा बनाकर रखेगा। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। परिवारजनों के बीच सामंजस्यपूर्ण व्यवहार रहेगा तथा कोई पारिवारिक संबंधी कार्यक्रम भी बन सकता है। वहीं आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो खांसी, जुकाम और गले संबंधित किसी भी परेशानी को नजरअंदाज ना करें। थोड़ी सी समस्या भी होने पर तुरंत इलाज लेना जरूरी है। मौसम की वजह से शरीर में दर्द व हल्के बुखार जैसी स्थिति रह सकती है। अपनी दिनचर्या को सीमित रखें। मैं दोस्तों बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, आज का जो यह उपाय हम आप सभी को बताने वाले हैं, दोस्तों यह चार सोमवार को करने से आपके घर में धन धान की कभी कमी नहीं होगी और आपके जीवन की सभी परेशानी खत्म होगी। दोस्तों, सोमवार के दिन सुबह जल्दी स्नान और पूजा करने के बाद महामृत्युंजय का 108 बार जाप करें। सोमवार के दिन सुबह शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर दूध चढ़ाएं और साथ ही ओम नमः शिवाय का जाप करते रहें। साथ ही साथ दोस्तों, शिवलिंग पर पांच पत्ते वाला बेलपत्र चढ़ाएं। इससे दोस्तों आपकी मन की मनोकामनाएं पूरा होंगे। दोस्तों, आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक आठ है। दोस्तों, भगवान महाकाल का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।